हाई गाईज मैं फिर से आगे हैं बहुत छोड़ी छोड़ी चीजे लेके जो नियू मून के बारे मैं आपको बता होना चाहिए आपको इभी अगर रिच्विस कर रहे हैं यानि कि जो में और वीडियो में कवर ने कर पाई हैं मैं इसमें जल्जी से कवर कर देती हूं और इसमें पैसे बिल्फुल भी खर्चना हो ऐसी साथिविक चीजे बताऊं जो हर जगह है जो मैंने खुझ से भी यूज करी मेरे क्लाइं से भी यूज करी है और 100% more than 100% effective है तो चैगी वीडियो को बहुत लंबा नहीं करूंगी मैं जल्ली से आपको बता देती हूं जैसे कि म आप न्यू मून पर भी कर सकते हैं बट एक चीज़ ध्यान रखेगा देखे फुल मून क्या होता है इसा रिलीज एनरजी तो आप यानि कि अपने क्रिस्टल बहार रखेंगे रोशनी नहीं होगे लेकिं कोई बात नहीं आप बाहर बालकनी में या विंडोसल के पास पर य साथ कि अब ये एनरजाइज हो रहे हैं for growth, for abundance, for prosperity थोड़े दे रखना है आप एक दो घंटे आधा घंटे minimum रख लीजे बट सूरज की रोशनी नहीं पढ़ने चाहिए तो आप चार बज़े से पहले इसको उठा लीजेगा ठीक है तो एक तो ये चीज हो गई दूसरा कि ज कोई भी ऐसा काम नहीं करना है new moon पर जो आपको release करने वाल चीज़े कोई भी problem जैसे चीज़े नहीं करनी है बल्कि उसका उल्टा affirmation में आपको बोलना है ठीक है तो आप ये कर दीजेगा तो कि मैंने बोला था कि मैं आप लों के लिए वीडियो बनाऊंगी कैसे आप अपन रेकी बॉक्स बना सकते हो या आप विश बॉक्स बना सकते हो वो में नेक्स वीडियो में cover कर लूंगी बट अगर आपके पास money box अगर आपको पता है कैसे बनाना है तो इस दिन आप जरूर उसमें नई slips रखेगा जो पुरानी हूं भले ही कितने दिन हुए हूं new moon पर उन करना है अगर आपको crystal grid बनाना आता है तो आप new moon वाले दिन crystal grid जरूर बनाईए पूरी intention के साथ कि full moon तक आपकी जो problem चल रही थी जो भी चीज़ें जो भी manifest करना चाहते हो वो पूरी हो जाएगा अगर आप ये तीनों चीज़ें आपको नहीं आती है तो आप मुझे message करिए WhatsApp करिए मैंने अपना number दे रखा है प्लीज कॉल नहीं करिएगा क्योंकि में पस इतना मलब time नहीं होता है कि मैं सारी calls उठास रखूँ क्योंकि बहुत सारी healings भी अगर zoom पे चल रही होती है तो वो बीच में disturb जाते तो आप सिर्फ मुझे message कर दीजे मैं आपको reply जरूर सकते हैं तो crystal grid कैसे बनाते हैं अलग अलग purpose के लिए चाहे हो आपके relations से related हो abundance prosperity money से related हो job और success से related हो या protection से related हो कैसे बना सकते हैं वो भी मैं आपको सिखा दूँगी आपको money box कैसे बनाना है जिसने कि आपकी life में खुब साय पैसा आता रहे और आप तो रेकी box या wish box नहीं कि आप अपनी wish box कैसे बनाएं और कैसे इसको energize करें कि बहुत सारी चीज़ें आपकी पूरी होती रहें आपको divine guidance और blessings हमेशा मिलती रहें तो यह चीज़ आप मैंने आपको बताए कि new moon पे एक तो आप यह भी धियान रिखें जो project अभी आप अपने pending रखा था सपोज आपको new moon वाले दिन हम बीज बोते हैं कि हमें यह चीज़ चाहिए एवन एक और तरीका मेरे अभी दिमाग मैं में जल्जे से आपको बता देती हूँ आप क्या करें seeds कोई भी आप ले आए बीज होते हैं फलो के fruits के कोई भी फलों के सब्जियों के कोई भी जो बीज हो आप ले आ प्लान नहीं करा था तो यह काम भी आप कर सकते हैं मैं इसका भी अलग से विस्तार में वीडियो बना दूँगी अच्छे से बट यह बहुत इजी है कुछ नहीं करना है कागज पूरी विष्ट लिखी उसको आपने पानी में भुगोया ठीक है उसके बाद उसको पानी से अच्छे से आपने करा कि जैसे उसको प्लेन करके उसमें बीच डालके आप वो बीच गंबले में लगा दीजे और जैसे जैसे उसको रोज पानी देना है सेम इंटेंशन के साथ उसकी केर करनी है कि आप जो केर पानी उसको दे रहा है यानि कि आपकी इंटेंशन उतनी फल है आपको वह काम जरूर करना है में डूर सब्सक्राइब कर न कोड़ां या बना सकती है तो बनाई जरूर करना है और आपको बनाना है zac मध्य शूरू कर सकते नहीं आता है तो मुझसे संपकर ले कामा आपको थे वह जरूर करने आप आप सोचोगे कि मैं तो सिग्रेट छोड़ना चाहरा हूं या कोई ऐसा एडिक्शन आप छोड़ना चाहरे तो आपको यह नहीं बोलना है कि मैं I'm quitting smoking यह मैं सिग्रेट छोड़ रहा हूं या मैं दारू छोड़ रहा हूं या जो भी बुरी आज़त हैं आपको सिर्फ new moon वाले पॉसिबल नहीं है तो उनकी बातों पर ज़्याद ध्यान नहीं रही है मैं यह नहीं करें कि उप्रपोस करना चाहरे तो आप इस दिन भी यह काम कर सकते हैं ठीक है तो आपको resume भेजना है कोई नया काम करना है किसी नए प्रोजेक्ट की शुरुवात करनी है बहले आपका यूट्यूब हो आप उस दिन जरूर कुछ ना कुछ आपको करना ही करना यानि कि आपको action लेना है न्यू मॉन वाले दिन ये भी एक करिका है बीज बोने का आपने प्र डिजार्स के बीज बो दियो और फुल्फिल हो जाएगी न्यू मून होता क्या है कि moon cycles हमें बहुत ज दिया जाएगा वह अलग चीज है थेले उसके बाद में बात करेंगे बट अगर आपको कोई opportunity क्योंकि lunar cycles बहुत दा रोल प्ले करती है हमारी life में तो especially अगर new moon वाले दिन आपके पास कोई job opportunity आती है या कोई stranger आपको invitation या call करता है या आपको date में आने को पूछता है या more detail में जाएगे थोड़ी analysis करिए देखिए क्योंकि generally new moon के दिन जो है opportunities या लोग मिलते हैं यानि कि वो हमारी life में lifelong या कुछ time के लिए हमारी life में रोल प्ले करेंगे positive sense में तो अगर कोई job के opportunity आती है कोई offer letter आपके पास आता है कोई नया person आपके पास आता है मैं यह नहीं कर थोड़ा search करिए find out करने की कोशिश करिए अपना थोड़ा सा हलका फुलका जाए जानने की कोशिश करिए उसके बाद आप अपने साफरे decision लीजे पर new moon पे opportunity आने का मतलब है कि वो long time opportunities होगी एक तो यह चीज़ आपको ध्यान रखनी है और मैंने आपको बोला था कि हाँ last video आपको अपने घर में जहां पे भी सबसे अला अंधेरा रहता है चाहे वो चत के store room में हो गर के store room में हो या आप घर की सारी जब lights off कर देते हैं अपने bedroom में सूने जा रहे है तो बाहर दिया या candle जला के छोड़ दीजिए it will send a sign to the universe, एक universe को sign जाएगा that you want light in your life, आपनी life में प्रकाश चाहते है रूम में देखिए इसले इंपॉसिबल नहीं हो कि आजकल गर्भी का टाइम है एक सी चल रहा होता पंखा चल रहा होता हो सकता है वो दिया या candle जो भी आपने जलाई है बुझ जया है तो मैं क्या घरती हूँ मैं अपनी kitchen में एक अच्छी खासी candle जला क चल रहा होता है बाकी हर जगे नहीं चल रहा होता है तो मैं अपने kitchen में ट्वालेट्स तक में candle light रखके छोड़ देती हूँ चोटे योड़ी चापाई हंटे जल जाती हूँ सुबे तक जल जाती है वो रात के 11-12 बजे मैं काम कर देती हूँ तो जो भी रूम है आप सारे क चापके इसको रख दीजिए ठीक है तो बाकी और सारी जान कर रहे लिए मैं खुब सारे लिंक दे दूंगी आप जो भी आने वीडियो पर आप उसको देख देए बचे छोड़ी चिर्जन में लगा मुझे आज आपको बता देरी चाहिए तो आपकी रिजन को जरूर और आप देखेंगे एपनी लाइफ में कैसे कैसे चेंजेस हो रहे हैं थैंक यू सो मच गाइस टेक एर